Hello friends, welcome to HSSC Adda. HSSC Adda YouTube channel पर आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, HSSC प्रीवियस ईयर पेपर की हमने सीरीज स्टार्ट की हुई थी। प्रीवियस ईयर पेपर की सीरीज का ये छठा पेपर अपना रहेगा प्यारे बच्चों। और यहाँ पर क्या होगा, आपको HSSC 3 2018 category number 1 Haryana police constable GD का पेपर हुआ था प्यारे बच्चों 23 दिसंबर 2018 को मॉर्निंग शिफ्ट में। ऑफिशियल आंसर की के साथ प्यारे बच्चों कंप्लीट सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा इस वीडियो के अंदर। तो फिर देर किस बात की है प्यारे बच्चों, यदि आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही प्यारे बच्चों बेल आइकन दबा लें ताकि कोई लाइव क्लास होती है या फिर कोई नई क्लास, कोई नई वीडियो आपके लिए आती है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। HSSC Adda Telegram group को ज्वाइन करें पीडीएफ्स के लिए भी और क्विज के लिए भी। HSSC Adda डाउट्स ग्रुप उसके अंदर आपको मिल जाएगा प्यारे बच्चों। At the rate Pardeep Sehrawat HSSC Adda, ये मेरा टेलीग्राम है, सॉरी ये मेरा Instagram है प्यारे बच्चों। आप Instagram पर चाहो तो मुझसे जुड़ सकते हो, साथ ही सोशल मीडिया पर आप मुझसे Facebook पर भी जुड़ सकते हो। सभी के जो लिंक हैं वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिए जाएंगे प्यारे बच्चों, दिए गए हैं, तो वहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हो। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, ये पेपर प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 8 से शुरू किया गया है। भ्रूण को जन्म देना डैश कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा प्यारे बच्चों, चार ऑप्शन अपने सामने है, रोपण, निषेचन, प्रसव या अंडोत्सर्जन। तो प्यारे बच्चों जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, जिसको बोला जाएगा पार्चुरिशन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों अपना क्वेश्चन नंबर 9, भारतीय संविधान के समानता के अधिकार, समानता के अधिकार से जुड़ा हुआ क्वेश्चन प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं अपने सामने, इनमें से हमें बताना भी कौन सा सही है। अनुच्छेद नंबर 14 प्यारे बच्चों आर्टिकल 14 में क्या कहा गया है, कानून के समक्ष सभी समान है, all are equal before law, बिल्कुल सही बात कही है प्यारे बच्चों। अनुच्छेद 16 अपना है सार्व, सार्वजनिक रोजगार, यानी कि सभी को equal opportunity in public employment, सरकारी नौकरियों में सभी को समान अवसर। अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता का अंत, अनटचेबिलिटी is prohibited, बिल्कुल सही। अनुच्छेद 19 उपाधियों का उन्मूलन, प्यारे बच्चों ये गलत दिया है वो यहाँ पर, तो ये अपना आर्टिकल 18 में दिया गया है। और आर्टिकल 19 जो है वो आपका राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है, जिसमें हमें कुछ स्वतंत्रता दी हुई है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन, 1, 2 और 3 सही हैं और चौथा ऑप्शन जो है वो यहाँ पर गलत है। आगे क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, थोड़ा सा क्वेश्चंस में ना इस तरह से दिए हुए हैं, ये पेपर जो पीडीएफ मिली है इसकी थोड़ी सी इसी तरह की मिली हुई है, तो इसलिए इसमें थोड़ा सा मैनेज करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर 10 है आपका मैथ का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बिल्कुल करवा रखा है सभी का, पीडीएफ में भी ये क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, बी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। तो आपको पीडीएफ की एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा।
तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हो ये स्क्रीन के ऊपर 2015 से 2021 तक HSSC ने जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर लिए हैं, डेढ़ सौ प्लस पेपर्स की मैं बात करूंगा प्यारे बच्चों, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेढ़ सौ प्लस पेपर लिए गए हैं। लगातार 12 घंटे की आपकी मैराथन क्लास हुई है, अपने यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। टॉपिक वाइज पूछे गए सभी सवाल प्यारे बच्चों, लगभग लगभग सारे सवाल टॉपिक वाइज मैंने करवाए हैं। हर हर पेपर के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट। टेलीग्राम पर जुड़ेंगे Pdf के लिए प्यारे बच्चों, Instagram पर मुझे फॉलो कर सकते हो और साथ ही सभी का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और Pdf की बात करें प्यारे बच्चों, इस क्लास की जो Pdf है तो वो Pdf प्यारे बच्चों आपको जो है परचेज करनी पड़ेगी। आपको वो दो तरीके से मिलेगी, आपको पेमेंट करनी होगी प्यारे बच्चों, नंबर होगा बानवे पाँच सौ तैंतीस पचास सौ, स्पेशल इसके ऊपर एक वीडियो भी डाल दूंगा मैं बनाकर। और आपको प्यारे बच्चों एक नंबर है उनासी अठासी दस चौदह बारह, इस नंबर पर आपको पेमेंट करनी है ऊपर वाले पर, और नीचे वाला जो नंबर दिया गया है आप इस नंबर पर उसका स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप कर देना है और इसी नंबर से आपको Pdf प्रोवाइड करवाई जाएगी। और प्यारे बच्चों कोई भी Pdf को लेकर किसी को कॉल नहीं करनी है, ऊपर वाले नंबर पर तो किसी को कॉल करनी ही नहीं है। जो नीचे वाला नंबर दिया गया है आप इस पर अगर कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, अदरवाइज़ Pdf को लेकर आपको कॉल नहीं करनी है। और प्यारे बच्चों Pdf की जो कॉस्ट है वो है आर एस पंद्रह रुपये, पंद्रह रुपये आपको पेटीएम करने होंगे, किसी पेटीएम गूगल पे जो भी आप कर सकते हो। तो ये पंद्रह रुपये में आपको Pdf मिलेगी प्यारे बच्चों, विद आंसर की साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चंस की Pdf होगी। और यदि आप पे करोगे आर एस थर्टी, तीस रुपये, तो प्यारे बच्चों ये उन बच्चों के लिए है जो खुद से सोल्व नहीं करना चाहते, जिनको सॉल्यूशन चाहिए क्वेश्चंस के। तो हर एक क्वेश्चन प्यारे बच्चों बिल्कुल बारीकी से मेरे द्वारा चेक किया गया है, मेरे द्वारा सॉल्यूशन किए गए हैं, सभी क्वेश्चन सोल्व हैं। तीस रुपये वाली Pdf में आपको सोल्व पेपर मिलेगा, मिलेंगे सोल्व क्वेश्चन मिलेंगे, और पंद्रह रुपये वाली Pdf में आपको सिर्फ आंसर की मिलेगी क्वेश्चंस की। तो कोई ज़्यादा कॉस्ट नहीं है, सिर्फ गुरु दक्षिणा है जो आपको देनी पड़ेगी प्यारे बच्चों। यहाँ पर बानवे पाँच सौ तैंतीस पचास सौ इस नंबर पर पेमेंट करनी है और इस नंबर पर नीचे वाले पे कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी है तो इस नंबर पर मैसेज करें व्हाट्सएप पर, कॉल ना करें Pdf को लेकर। Pdf के लिए कोई और अलग इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, सिर्फ यही इन्फॉर्मेशन है। यदि आप बार बार कॉल करोगे तो परेशान हो जाते हैं, और किसी को अगर किसी काम को लेकर कॉल करनी होती है तो वो कॉल भी फिर मैं अटेंड नहीं कर पाता हूँ। इसीलिए प्यारे बच्चों आपसे रिक्वेस्ट, आप व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे तो बेहतर होगा, आपके क्वेश्चन का सटीक आंसर दिया जाएगा। तो आप चाहो तो Pdf आप ले सकते हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आप क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा देश महान भारत यानी कि which is not महान भारत की जो जियोग्राफिक एंटिटी है known as the Indian subcontinent, भारतीय उपमहाद्वीप में कौन सा शामिल नहीं है? चार ऑप्शन है म्यांमार, बांग्लादेश, पाकिस्तान और भारत। तो प्यारे बच्चों भारत तो देखो शामिल होगा ही, ये तो उसने बिल्कुल मजाक कर दिया हमारे साथ। पाकिस्तान, म्यांमार, बांग्लादेश, पाकिस्तान भी साथ है प्यारे <coughs> भारत के और बांग्लादेश भी प्यारे बच्चों, तो आंसर हो जाएगा अपना म्यांमार। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के वर्तमान विधि मंत्री कौन है प्यारे बच्चों, लॉ मिनिस्टर कौन है? तो वर्तमान में जो भारत के लॉ मिनिस्टर है प्यारे बच्चों वो रविशंकर प्रसाद हैं, बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर साइंस का क्वेश्चन है, तो एक न्यूमेरिकल यहाँ पर दिया हुआ है प्यारे बच्चों, इसका जो आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो ये मछली उत्पादन से संबंधित है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक दिए गए स्थान और समय पर वायुमंडल की स्थिति को क्या कहा जाएगा? Atmosphere at a given place and time. तो प्यारे बच्चों जलवायु, मौसम, क्लाइमेट, वेदर, या फिर उसको मौसम विज्ञान बोलेंगे मेटियोलॉजी, या फिर उसको बोलेंगे नन ऑफ these. तो जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अपना बी ऑप्शन, मौसम, उसको वेदर बोला जाएगा प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कंप्यूटर से दिया गया प्यारे बच्चों, प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखो भाई, इसमें क्या दिया गया प्यारे बच्चों, डैश हरियाणा में ऊर्जा उत्पादन हेतु उत्तरदायी है। तो हरियाणा में जो responsible for generation of power in Haryana, तो Haryana power generation corporation limited, C option जो है इस क्वेश्चन का आंसर होगा हरियाणा ऊर्जा उत्पादन कॉरपोरेशन लिमिटेड। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं हर एक क्वेश्चन के। आप चाहो तो प्यारे बच्चों अपना लेवल चेक कर सकते हो साथ के साथ क्वेश्चंस के आंसर देकर। और दूसरी बात आती है भाई प्रीवियस ईयर के पेपर क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि प्यारे बच्चों देखो आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स जो है उनमें क्या होता है, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं और हमें उनसे लेवल का पता चलता है कि भाई किस पोस्ट के लिए किस लेवल का पेपर जो पहले पूछा गया है, आगे क्या आने की उसमें उम्मीद रहेगी। क्वेश्चन नंबर अठारह अपना मैथ का क्वेश्चन दिया गया है प्यारे बच्चों, तो ये क्वेश्चन आपको इसका बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। ये सभी क्वेश्चन आपको पीडीएफ के अंदर सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे और उनके लिए आप मैराथन क्लास भी देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस, डैश हरियाणा के एक स्वतंत्रता सेनानी थे जो आगे चलकर प्यारे बच्चों राज्य के मुख्यमंत्री भी बने। तो स्वतंत्रता सेनानी कौन था भाई? वो थे चौधरी देवीलाल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, ये आपका रीजनिंग का मैथ का क्वेश्चन है, तो ये सब आपको पीडीएफ के अंदर मिल जाएंगे।
तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 21 देखेंगे भाई सभी बच्चे। साहिवाल डैश की एक किस्म है। तो प्यारे बच्चों साहिवाल किसकी एक किस्म है? चिंकारा, बाघ, मगरमच्छ और गाय। इनमें से हमें सही आंसर बताना है। तो साहिवाल किसकी किस्म है सभी को पता है प्यारे बच्चों, गा, गाय की एक किस्म है। डी ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों मगरमच्छ प्रजनन केंद्र हरियाणा में कहाँ पर अवेलेबल है? तो प्यारे बच्चों बोर सैदान कुरुक्षेत्र के अंदर मगरमच्छ प्रजनन केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन सा एक उन पांच गांवों में से है जो युधिष्ठिर दुर्योधन से मांगना चाहता था? तो भाई युधिष्ठिर ने दुर्योधन से कौन कौन से पांच गांव मांगे थे और उनमें से एक गांव यहाँ पर दिया हुआ है, बाकी के चार जो है प्यारे बच्चों आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है कि और वो चार गांव कौन कौन से थे। ऑप्शन ए मेवात, करनाल, पलवल और सोनीपत। तो प्यारे बच्चों पलवल एक ऐसा गांव था जो युधिष्ठिर जो है दुर्योधन से मांगना चाहता था, और उसके अलावा चार गांव और थे, वो चार गांव आपको प्यारे बच्चों कमेंट बॉक्स में कमेंट करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लैंग्वेज से क्वेश्चन दिया हुआ है प्यारे बच्चों, पाइथन लैंग्वेज का क्वेश्चन है। Which of the following function method acts as a constructor in Python. तो प्यारे बच्चों पाइथन के अंदर कंस्ट्रक्टर के रूप में कौन काम करता है? तो बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब आता है question number twenty four, all triangles are equal triangle equilateral triangles, सभी त्रिभुज समबाहु त्रिभुज हैं, तो इसका खंडन कौन करता है? ए ऑप्शन सभी त्रिभुज समबाहु नहीं है, सभी समबाहु त्रिभुज त्रिभुज नहीं है। सी ऑप्शन है अपना एक त्रिभुज ऐसा है जो समबाहु त्रिभुज नहीं है, और डी ऑप्शन है ये सभी। तो प्यारे बच्चों बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। There exist a triangle which is not an equilateral triangle. तो प्यारे बच्चों ये जो है इसका खंडन करेगा क्योंकि सभी त्रिभुज जितने भी बने होते हैं वो सारे इक्विलेटरल नहीं होते हैं, अलग तरह के भी होते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल भी होता है, तो बहुत तरह के ट्रायंगल होते हैं, आइसोसेलस और पता नहीं क्या क्या। तो उनके बारे में मैंने आपको बेसिक करवा रखा है मेंसुरेशन का, वहाँ पर देखना, वहाँ पर आपको पता चलेगा। तो सी आंसर इसका हो जाएगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 25, एक वर्ग से एक ऑब्जेक्ट बनाना क्या कहलाता है? Creating an object from a class is called. तो प्यारे बच्चों इसको बोलेंगे initialization, option A. Option B हो जाएगा इंस्टेंशिएशन, ऑप्शन सी क्रिएशन और डेफिनेशन। तो राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा अपना क्रिएशन। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों यहाँ पर 26 नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, मैथ का क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन। ये सारे आपको पीडीएफ में सॉल्यूशन के साथ मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 27, मोहम्मद गजनी ने थानेसर पर डैश में आक्रमण किया। तो कब आक्रमण किया था प्यारे बच्चों? एक हज़ार चौवन, बारह सौ तिरसठ, एक हज़ार चौदह, चौदह सौ बानवे। तो प्यारे बच्चों मोहम्मद गजनी ने थानेसर के ऊपर जो आक्रमण किया था वो किया था 1014 में। बी ऑप्शन अपना आंसर हो जाएगा। और वो वहाँ से चक्कर स्वामी की मूर्ति जो है उसको तोड़ दी थी उसने और ले गया था उसको। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैं आपसे एक और बात कहना चाहूँगा कि आप साथ के साथ इन क्वेश्चंस के आंसर चारों ऑप्शन आपके सामने होते हैं, आप अपना लेवल यहाँ से चेक कर सकते हो। एक तरीके से आप ये मान के चलो कि आप पेपर के अंदर बैठे हुए हो और आप ईमानदारी के साथ क्वेश्चंस के आंसर करो, फिर बाद में मुझे ये बताओ कि आपने 100 में से 90 में से कितने क्वेश्चन जो है वो सही किए हैं, आपके कितने नंबर बने हैं। तो आपको प्यारे बच्चों ये ईमानदारी से बताना है आपको, क्योंकि आपकी ईमानदारी यहाँ पर आपके ऊपर डिपेंड करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, इस पंचकुला के लेखक ने 2017 का प्रतिष्ठित केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता। ये पुराना क्वेश्चन हो चुका है प्यारे बच्चों, उस समय पर ये करंट अफेयर का क्वेश्चन रहा होगा। तो बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा रमेश कुंतल मेघ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे भाई। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 30, और क्या कहा गया है इसमें, मैथ का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। 0 से 50 के बीच विषम संख्याओं का योग, डी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा अपना। सारे के सारे पीडीएफ में अवेलेबल मिलेंगे मैथ के क्वेश्चन, कोई एक क्वेश्चन भी नहीं छूटेगा। इकतीसवां क्वेश्चन, ये डायरेक्शन वाला क्वेश्चन आ गया रीजनिंग का, सी ऑप्शन पश्चिम इसका आंसर होगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 32, भारत की स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के पारित होते ही भारत तुरंत क्या बन गया था प्यारे बच्चों? गणतांत्रिक राज्य, लोकतांत्रिक राज्य, डोमिनियन स्टेट या फिर धर्मनिरपेक्ष राज्य। तो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, डोमिनियन स्टेट जो भारत बन गया था। अब आता है क्वेश्चन नंबर 33, शीत युद्ध के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? Which one of the following statement about cold war is wrong? यह एक आदर्शवादी युद्ध है, it is an ideological war. USSR और अमेरिका सीधे युद्ध में शामिल थे। वह यह सोवियत यूनियन और यूएसए के गुटों के प्रतिस्पर बीच प्रतिस्पर्धा थी, या फिर यह विश्व में प्रेरित हथियारों की दौड़ थी। तो ये भी सही है प्यारे बच्चों, ये भी सही है और ए ऑप्शन भी सही है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। यूएसएसआर और अमेरिका इस युद्ध में सीधे सीधे शामिल नहीं थे प्यारे बच्चों। बाकी यहाँ पर तीन ऑप्शन और दिए हैं, ये बिल्कुल सही है शीत युद्ध के बारे में। आगे आता है क्वेश्चन नंबर 34, लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए निम्नलिखित को के लिए किसी की जो न्यूनतम उम्र है, आयु है, वो क्या होनी चाहिए? ए ऑप्शन है 22 साल, बी ऑप्शन 24 साल, सी 25 साल और डी 30 साल। तो प्यारे बच्चों जो राइट आंसर होगा लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए कम से कम जो है आपको 25 वर्ष की उम्र होनी चाहिए, और यदि राज्यसभा की बात की जाए तो वो 30 वर्ष होनी चाहिए। राज्य में विधानसभा की बात करें तो प्यारे बच्चों वो भी 25 साल उम्र होनी चाहिए।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस, ये मैथ का क्वेश्चन हो गया आपका, फिर से स्टैंडर्ड डेविएशन का क्वेश्चन है, ए ऑप्शन इसका आंसर होगा। अब आ गया question number thirty six, dash enzyme glucose को इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में रूपांतरित रूपांतरित कर देता है। तो कौन सा ऐसा एंजाइम होगा प्यारे बच्चों? तो इसका जो राइट आंसर होगा कौन सा होगा? A option invertase, B option zymase, diastase और माल्टेज। तो इनमें से कौन सा होगा? तो बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, जाइमेज जो है यह कार्य करेगा। तो प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर पेपर थोड़ा सा जिस तरह से इसका स्क्रीनशॉट लिया गया ना प्यारे बच्चों, ये थोड़ा सा आप टेढ़ा करके फ़ोन को देख लेना एक बार, मैनेज करना। यदि sine theta plus cosec theta equal to two, तो sine square theta plus cosec square theta बहुत अच्छे से समझाया गया है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है। मैराथन क्लास में भी करवा रखा है और पीडीएफ में भी मिलेगा। उनतालीसवां क्वेश्चन, डैश को भारत में मिनी क्यूबा कहा जाता है क्योंकि इस क्षेत्र से बड़ी संख्या में मुक्केबाज आते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, भिवानी जिले को भारत में मिनी क्यूबा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चालीस, खसरा और रुबेला डैश द्वारा होता है। तो प्यारे बच्चों यह बैक्टीरिया से होता है, जीवाणु से, वायरस से या विषाणु से, या फिर प्रोटिस्टा या फिर फंजाई कवक। इनमें से बताना भी खसरा और रुबेला जो है ये बीमारी होती है, ये किसकी वजह से होती है प्यारे बच्चों? ये वायरल डिजीज होती है, वायरस से फैलती हैं प्यारे बच्चों। इकतालीसवां क्वेश्चन जो है ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, ए ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस आपका साइंस का न्यूमेरिकल है, इसका भी आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री मैथ का क्वेश्चन है, आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, बी ऑप्शन इसका आंसर होगा। Next question, question number forty four, Haryana का छड़ी नृत्य किस त्यौहार से संबंधित है? प्यारे बच्चों हरियाणा में जो छड़ी नृत्य किया जाता है वो कब किया जाता है? नवरात्रि को किया जाता है, तीज को, होली को या फिर गुग्गा नवमी को। तो जो छड़ी नृत्य होता है प्यारे बच्चों ये गुग्गा नवमी के दिन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 45 मैथ का क्वेश्चन प्यारे बच्चों, ए ऑप्शन आंसर, ये भी बहुत अच्छे से करवा रखा है आपको और मैराथन क्लास में भी करवा रखा है और आपकी जो स्पेशल क्लास हुई है सेट और सब सेट की उसमें भी करवा रखा है। अब आ गया क्वेश्चन नंबर 46, फिल्मी पगड़ी द ऑनर में अपनी भूमिका हेतु डैश को सर्वश्रेष्ठ सहायक कलाकार हेतु राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिला था। तो ऑप्शन है अपने सामने उषा शर्मा, बलजिंदर कौर, शीला पहल। तो हमें बताना इनमें से कौन है प्यारे बच्चों, और एक सुमित्रा। तो जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन बलजिंदर कौर, जिनको फिल्म पगड़ी द ऑनर में अपनी भूमिका हेतु एक सर्वश्रेष्ठ सहायक कलाकार के रूप में नेशनल फिल्म अवार्ड जो है वो दिया गया है।
तो प्यारे बच्चों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है 2018 के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पर हुए थे? तो प्यारे बच्चों ऑप्शन है सिंगापुर, दक्षिण अफ्रीका, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया। तो जो 2018 में राष्ट्रमंडल के खेल हुए थे, कॉमनवेल्थ गेम्स जो हुए थे प्यारे बच्चों, वो हुए थे ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड पोस्ट में। अब आता है क्वेश्चन नंबर 48, अड़तालीसवां क्वेश्चन देखो, संसद में विधेयक की प्रस्तुति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? ए ऑप्शन है वित्त विधेयक सर्वप्रथम संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। ऑप्शन बी सभी विधेयकों के लिए राष्ट्रपति का अनुमोदन होना अनिवार्य है। ऑप्शन सी वित्त मंत्री विधेय वित्त विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत करते हैं। और ऑप्शन डी विधेयकों के संबंध में असहमति का संसद से के संयुक्त सत्र के माध्यम से सुलझाया जा सकता है। तो कौन सा गलत है प्यारे बच्चों? यहाँ पर ऑप्शन ए में क्या दिया है, वित्त विधेयक सर्वप्रथम संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है, ये बिल्कुल गलत है। और यही हमारा क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, राइट आंसर, क्योंकि जो वित्त विधेयक होता है उसको सर्वप्रथम लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है और केवल मंत्री जो है उसको प्रस्तुत कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी तीन स्टेटमेंट जो है वो सही दी गई है। अब आता है क्वेश्चन नंबर 49, 23 दलों का UNFCCC 2017 सम्मेलन। ये आपका प्यारे बच्चों काम का क्वेश्चन नहीं है, ये पुराना क्वेश्चन हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 50, डैश एक तकनीक है जिसमें संप्रेषण हेतु दो गांठों के बीच एक समर्पित और पूर्ण भौतिक कनेक्शन स्थापित किया जाता है। कंप्यूटर का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, packet switching, circuit switching, LAN और उपरोक्त सभी। तो जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा B option, circuit switching. Question number 51, तथ्य डैश हो सकता है, केवल भौतिक, मनोवैज्ञानिक तथ्य, भौतिक और मनोवैज्ञानिक तथ्य, उक्त में से कोई नहीं। तो प्यारे बच्चों फैक्ट्स क्या हो सकते हैं, भौतिक भी हो सकते हैं और मनोवैज्ञानिक भी। तो सी ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 52, डैश जिले को श्रीपद जनपद कहते हैं। तो प्यारे बच्चों श्रीपद जनपद के नाम से महाभारत में किसको जाना जाता था? कुरुक्षेत्र, रेवाड़ी, फरीदाबाद, पंचकुला। तो राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, कुरुक्षेत्र। नेक्स्ट है, वह श्रृंखला ज्ञात करें जिसमें आसन अक्षरों के बीच छूटे हुए अक्षर। तो रीजनिंग का क्वेश्चन प्यारे बच्चों डी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, इस व्यक्ति को भाखड़ा नांगल बांध का जनक माना जाता है। तो प्यारे बच्चों भाखड़ा नांगल बांध जो है वो चौधरी छोटू राम जी की देन है। तो प्यारे बच्चों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, क्वेश्चन नंबर 55, हरियाणा संस्कृत अकादमी द्वारा प्रकाशित मासिक पत्रिका का निम्न में से क्या नाम है? संस्कृत वाणी, संस्कृत भारती, हरिप्रभा, संस्कृत भाषा। तो प्यारे बच्चों ये एक बहुत ही इजी क्वेश्चन दिया गया है और इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन नंबर 55 का कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताना है इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, 56 नंबर क्वेश्चन पढ़ो, पृथ्वी के चारों ओर अदृश्य गैस की चादर डैश कहलाती है। इसको आयन मंडल, क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, आयनोस्फीयर या फिर एटमॉस्फेयर, क्या बोला जाता है? वायुमंडल। तो भाई राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा अपना डी ऑप्शन, वायुमंडल, जो पृथ्वी के चारों ओर इनविजिबल फिल्म ऑफ एयर है, अदृश्य गैसों की जो चादर है ये बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, हाली पुरस्कार डैश द्वारा दिया जाता है। तो हरियाणा पंजाब अकादमी, हरियाणा उर्दू अकादमी, हरियाणा संस्कृत अकादमी या फिर हरियाणा हिंदी अकादमी। तो हाल ही पुरस्कार किससे संबंधित है प्यारे बच्चों? ये हमारा हरियाणा उर्दू अकादमी के द्वारा दिया जाने वाला जो पुरस्कार है, बी ऑप्शन इसका आंसर होगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, इनर प्लानेट के बारे में पूछा गया है प्यारे बच्चों, आंतरिक ग्रह कौन से हैं? तो आंतरिक ग्रह हमारे कौन से होते हैं प्यारे बच्चों? पहले चार ग्रह जो होते हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। तो Mercury, Venus, Earth and Mars, ये जो हमारे आंतरिक ग्रह होते हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये हमारे क्या होते हैं प्यारे बच्चों? ये आउटर प्लानेट बोले जाते हैं। अब आ गया क्वेश्चन नंबर उनसठ, डैश किसी प्रकार के मानों का क्रम है और पूर्णांकों द्वारा सूचकांकित है, ये निर्विकल्प है, कंप्यूटर का है प्यारे बच्चों। Are a sequence of values of any, आगे पता नहीं क्या है ये, and are indexed by integers, they are known as. तो प्यारे बच्चों उनको टप्पल, स्ट्रिंग, डिक्शनरी या फिर लिस्ट, क्या बोला जाएगा? उनको बोला जाएगा टप्पल। अब आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, साठ विद्यार्थियों की एक कक्षा में पच्चीस क्रिकेट खेलते हैं, बीस, ये अपना जो है मैथ का क्वेश्चन हो जाएगा प्यारे बच्चों, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। इकसठ नंबर क्वेश्चन, सूरजमुखी sunflower is an example for dash type of placentation. तो सूरजमुखी अपरारोपण के डैश प्रकार का एक उदाहरण है, सीमांत अपरारोपण, मुक्त केंद्रीय अपरारोपण, शीर्षीय अपरारोपण, आधारीय अपरारोपण। तो जो राइट आंसर होगा वो जगह बेसल प्लेसेंटेशन, आधारीय अपरारोपण। तो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर रीजनिंग का क्वेश्चन है, तिरसठ नंबर क्वेश्चन, आंसर हो जाएगा D option twenty one. Question number sixty four, dash पूर्व ईसाई युग के योद्धेय जनजातीय गणराज्य से जुड़ा है और 1938 में बीरबल सैनी द्वारा निकाले गए बहुत से इंडो ग्रीक सिक्के सिक्कों के हेरों का की श्रृंखला रखता है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, भिवंडी, खोखराकोट, चरखी दादरी और कैथल। तो कौन सा प्यारे बच्चों इंडो ग्रीक सिक्कों से जुड़ा हुआ जो है खोखराकोट रोहतक, जो हमारा बी ऑप्शन है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों। अब आता है next question, question number sixty five.
निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्राचीन पत्तन है? तो यहाँ पर प्यारे बच्चों ancient port of Indus valley civilization, Mohenjodaro, Kalibangan, Harappa या फिर लोथल। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा अपना डी ऑप्शन लोथल, जो पुरानी बंदरगाह वहां पर मिली है। क्वेश्चन नंबर छियासठ, वह राजमा किस्म चुनिए जो बैक्टीरियल ब्लाइट रोग प्रतिरोधी है। तो हिमगिरी, पूसा कोमल, पूसा सदाबहार या फिर पूसा स्वर्णिम। तो जो राइट आंसर होगा प्यारे बच्चों राजमा की वो किस्म जो बैक्टीरियल ब्लाइट रोग प्रतिरोधी होती है, तो राइट आंसर है B option Pusa Komal. Question number sixty seven, भारतीय साक्ष्य अधिनियम डैश में अस्तित्व में आया। तो इंडियन एविडेंस एक्ट कब लागू हुआ प्यारे बच्चों? एक जनवरी अठारह सौ बहत्तर, एक अक्टूबर अठारह सौ बहत्तर, एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर, एक दिसंबर अठारह सौ बहत्तर। तो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, स्टैटिक क्वेश्चन है, एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है रीजनिंग का, आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। तो प्यारे बच्चों जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर सत्तर। पंद्रह सौ छप्पन में अकबर की मुगल फौजों को हराने के बाद इस राजा ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। तो किसने धारण की थी प्यारे बच्चों? Option A Sher Shah Suri, option B Hemchandra, Rana Pratap या फिर पृथ्वीराज चौहान। तो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन हेमचंद्र हेमू ने प्यारे बच्चों विक्रमादित्य की उपाधि धारण कर ली थी। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, ये आपका मैथ का क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का, बिल्कुल आसान, सी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। पीडीएफ में भी मिलेगा, मैराथन में भी मिलेगा। स्वाभिमान आंदोलन डैश द्वारा शुरू किया गया। तो किसके द्वारा शुरू किया गया प्यारे बच्चों स्वाभिमान आंदोलन? तो विवेकानंद, अंबेडकर, रामास्वामी नायकर या फिर राजा राम मोहन राय। तो राइट आंसर होगा C option Ramaswamy Naicker. Question number seventy three, निम्न में से कौन सा डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का एक उदाहरण है? तो डीबीएमएस का एग्जांपल कौन सा होगा प्यारे बच्चों? सीक्वल, डॉट नेट, सैप या फिर ओरेकल। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो प्यारे बच्चों सीक्वल, सैप और ओरेकल ये तीन डाटाबेस हैं, जबकि डॉट नेट क्या है प्यारे बच्चों? ये एक डॉट नेट क्या होता है प्यारे बच्चों? डॉट नेट एक लैंग्वेज होती है। सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, ये आपका प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, सी ऑप्शन इसका आंसर होगा। तो भाई क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स देखो, निम्नलिखित कूट का निर्गत क्या है? तो भाई ये कंप्यूटर लैंग्वेज का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा C option, old is printed. Question number seventy seven, Bharat में खाद्य सुरक्षा अधिनियम वर्ष डैश में लागू हुआ। तो फूड सिक्योरिटी एक्ट कब एक्ट कब आया था प्यारे बच्चों भारत के अंदर? 2011, 12, 13, 2010। तो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन 2013 में। अब आता है क्वेश्चन नंबर 78, 2011 की जनगण जनसंख्या के अनुसार, जनगणना के अनुसार कह सकते हैं, हरियाणा की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का कितना पार्ट थी? दो परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट या फिर तेरह परसेंट।
तो राइट आंसर होगा बी ए ऑप्शन दो परसेंट, और अगर एक्चुअल पूछा जाए तो दो दशमलव जीरो नौ percent. Next question number seventy nine, ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसका डी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर देखा जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 81। तो प्यारे बच्चों अपना 81 नंबर क्वेश्चन क्या होगा, चिली सोरा है। तो प्यारे बच्चों चिली सॉल्ट पीटर किसको बोला जाता है, N A N O three, K N O three, L I N O three या फिर सी ए एन ओ थ्री। तो ये N A N O three को बोला जाएगा प्यारे बच्चों। ए ऑप्शन अपना राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। अब आ गया क्वेश्चन नंबर 82, ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, पीडीएफ में भी मिलेगा और मैराथन में भी, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। 83 नंबर क्वेश्चन, 1966 में जब हरियाणा बनाया गया तो जिलों की संख्या कितनी थी प्यारे बच्चों? जब हरियाणा बना 1966 में तो 21, 15, 7 और 9। राइट आंसर क्या होना चाहिए प्यारे बच्चों? 1966 में जब हरियाणा बना तो 7 जिले हरियाणा के अंदर मौजूद थे। 84 नंबर क्वेश्चन, हरियाणा का सूचना लोक संबंध और भाषा विभाग एक डैश पत्रिका निकालता है प्यारे बच्चों। Information public relation language Haryana brings out, एक जो उनकी पत्रिका है उसका क्या नाम है? हरियाणा विकास, हरियाणा दर्शन, हरियाणा संवाद या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन का हरियाणा संवाद। 85 नंबर क्वेश्चन, तो यहाँ पर एक और लैंग्वेज का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, कोडिंग डिकोडिंग सॉरी कोडिंग का क्वेश्चन है लैंग्वेज का, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 86, हरियाणा के इस स्थान पर एक 2800 मेगावाट का नया शक्ति संयंत्र लगाया जाएगा, रेवाड़ी, गोरखपुर, जींद, सिरसा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन, गोरखपुर फतेहाबाद में प्यारे बच्चों ये लगाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87, वह विकल्प चुनिए जो नेटवर्किंग में शामिल नहीं है। तो भाई कौन कौन नेटवर्किंग में शामिल नहीं है प्यारे बच्चों? यहाँ पर अगर देखा जाए तो सी ऑप्शन ट्रांसफरिंग जो है, पावर ट्रांसफरिंग जो है वो नेटवर्किंग में शामिल नहीं होता। इसके अलावा रिमोट डाटाबेस, दूरस्थ डाटाबेस तक पहुंच, रीच टू रिमोट डाटाबेस, संसाधन साझा करना ये भी होगा प्यारे बच्चों, और संप्रेषण जो है ये भी होगा। आपका क्वेश्चन नंबर 88 का जो आंसर होगा क्या होगा? संविधान का वह अनुच्छेद जो जम्मू और कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्रदान करता है। ए है 370, बी 382, 371, 372। तो प्यारे बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन 370, लेकिन अब जो है इसको खत्म कर दिया गया है, अब ऐसा कोई अनुच्छेद नहीं रहा है, 370 को अब निरस्त कर दिया गया है। तो प्यारे बच्चों ये था अपना एक प्रीवियस ईयर का पेपर।
और प्यारे बच्चों, ये हरियाणा पुलिस का पेपर था अपना <clears throat> तीन दो हज़ार अठारह कैटेगरी नंबर एक, तेईस दिसंबर दो हज़ार अठारह की मॉर्निंग शिफ्ट में ये पेपर पूछा गया था प्यारे बच्चों। इसकी ऑफिशियल आंसर की के साथ हमारा छः नंबर पेपर जो आज कंप्लीट हो जाता है। अब इसके बाद हमारा जो पेपर होगा वो पेपर नंबर सात आएगा, जिसके साथ हम जल्द ही आपको मिलेंगे। इसके अलावा प्यारे बच्चों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्यारे बच्चों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें और बेल आइकन दबा लें ताकि कोई लाइव क्लास होती है तो प्यारे बच्चों आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो जुड़ने के लिए सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।